बैंकिंग क्षेत्र में एक नई भर्ती आ चुकी है और इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिलेगी। तो ये भर्ती आती है bank of india में और ये होगी पीओ की भर्ती। इसका आवेदन आप 11 फरवरी 2023 से लेकर के 25 फरवरी 2023 तक कर पाएंगे, यानी कि 25 फरवरी तक ही आपको फीस जमा करना है। एग्जाम डेट की घोषणा नहीं हुई है। जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस को आठ सौ पचास रुपये, एस सी, एस टी और पीएच कैंडिडेट को एक सौ पचहत्तर रुपये देकर आवेदन करना होगा। आपकी उम्र 1 फरवरी 2023 के दिन काउंट की जाएगी और इस दिन आपकी उम्र कम से कम 20 साल और अधिकतम 29 साल हो सकती है। हालांकि दो तरह के पद हैं और सब में अधिकतम उम्र सीमा अलग-अलग है, तो आप नोटिफिकेशन जरूर पढ़ लें। ये ऑल ओवर इंडिया की भर्ती होगी और यहाँ पे 500 पद हैं। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो आईटी ऑफिसर में 150 पद हैं और क्रेडिट ऑफिसर में 350 पद हैं। ये दोनों पद जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी, ईडब्ल्यूएस में बांटे जा चुके हैं। यहाँ पे हम बात करें सबसे ज़रूरी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, तो जो क्रेडिट ऑफिसर है इसके लिए आपके पास बैचलर डिग्री चाहिए, केवल बैचलर डिग्री किसी भी स्ट्रीम में। लेकिन जो आईटी ऑफिसर है इसमें आप देखेंगे तो तीन ऑप्शन दिए गए हैं, या तो आपके पास 4 वर्षीय इंजीनियरिंग हो, या फिर ये टेक्नोलॉजी डिग्री हो, कंप्यूटर साइंस, कंप्यूटर एप्लीकेशन में, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में, इलेक्ट्रॉनिक्स में, टेलीकम्युनिकेशन में, या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स और इंस्ट्रूमेशन में, या फिर आप ग्रेजुएट हो और इसके अलावा पोस्ट ग्रेजुएट भी हो तो आप इसका आवेदन कर पाएंगे। हालांकि इसके लिए भी कई कंडीशन है, तो आप इन तीनों को पढ़िए और इसके अलावा आप नोटिफिकेशन पढ़ करके अपनी पूरी जानकारी सही कर सकते हैं। आवेदन करने के लिए आपको अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करना होगा, लेकिन मेक श्योर उससे पहले आप नोटिफिकेशन जरूर पढ़ लेंगे। और आवेदन करने के लिए आपको इस तरह का पेज मिलेगा, आप यहां जाकर आसानी से आवेदन कर सकते हैं। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। इसी तरह के गवर्नमेंट जॉब अपडेट के लिए वीडियो को लाइक करें और विजिट करें सरकारी रिजल्ट एच डी डॉट कॉम।